सबसे पहला प्रश्न है, दृश्य स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य सीमा कितनी होती है? तो दृश्य स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य सीमा 3900 एमस्ट्रॉन्ग से 7600 एमस्ट्रॉन्ग तक होती है। देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, ये नारा किसने दिया था? तो राम प्रसाद बिस्मिल जी का ये नारा हर एग्जाम में पूछा जाता है। देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो देवधर ट्रॉफी क्रिकेट खेल से संबंधित है। देशबंधु के नाम से किसे जाना जाता है? तो चितरंजन दास जी को देशबंधु के नाम से जानते हैं। दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो मैडम क्यूरी जी, इन्हें दो बार नोबेल पुरस्कार मिला है, राइट आंसर हो जाएगा। धन विधेयक पेश कहां पर किया जा सकता है? तो केवल लोकसभा में धन विधेयक पेश किया जा सकता है। धरती के तल का लगभग कितने प्रतिशत हिस्सा पानी है? तो धरती के तल का लगभग इकहत्तर प्रतिशत हिस्सा जो है पानी से भरा हुआ है। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट धावन सोडा का रासायनिक नाम है। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? तो ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। नई दिल्ली का वास्तुकार कौन है? तो नई दिल्ली का वास्तुकार एडविन लुटियंस, जो कि इंग्लैंड से था, है। नवगठित तेलंगाना राज्य के पहले मुख्यमंत्री कौन है? तो नवगठित तेलंगाना राज्य के पहले मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव जी हैं। तेलंगाना राज्य कौन से नंबर का राज्य था भारत का? कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। नासिक किस नदी के किनारे है? तो नासिक गोदावरी नदी के किनारे है। निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? तो निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति नीलम संजीवा रेड्डी जी थे। अगला प्रश्न है, नीति आयोग कब अस्तित्व में आया? तो 1 जनवरी 2015 में नीति आयोग अस्तित्व में आया। पहले यह योजना आयोग के नाम से जाना जाता था। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। नील नदी का उपहार कौन सा देश कहलाता है? तो मिस्र देश को नील नदी का उपहार कहा जाता है। नीली क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो मत्स्य पालन क्षेत्र से संबंधित है नीली क्रांति। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी के नाम से जाना जाता है। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहां पर है? तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में स्थित है। नेत्रदान में दाता के किस भाग का दान किया जाता है? तो नेत्रदान में दाता के आंख के कॉर्निया का दान किया जाता है। नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? तो 1901 में नोबेल पुरस्कार शुरू हुए। नोबेल पुरस्कार पाने वाला पहला भारतीय नागरिक कौन था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी। 1913 में साहित्य के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो विष्णु शर्मा जी पंचतंत्र के लेखक हैं। पंचायत सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो पंचायत सदस्य बनने के लिए 21 वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए। पंजाबी भाषा कौन सी लिपि में लिखी गई है? तो पंजाबी भाषा गुरुमुखी लिपि में लिखी गई है।
पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो पंडित रविशंकर का संबंध सितार नामक वाद्य यंत्र से है। पटना का प्राचीनतम नाम क्या है? तो पटना का प्राचीनतम नाम पाटलिपुत्र है। पद्मावत की रचना किसने की थी? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो पनामा नहर प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। पन्ना मध्य प्रदेश में किसकी खानों के लिए प्रसिद्ध है? तो पन्ना जो मध्य प्रदेश में स्थित है हीरे की खदानों के लिए प्रसिद्ध है। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? तो ऑटो हॉर्न ने परमाणु बम का आविष्कार किया था। परमाणु बम किस सिद्धांत पर काम करता है? तो परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर काम करता है। परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? तो परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी पानी और ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो 20,000 हर्ट्ज से अधिक पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है जिन्हें हम सुन नहीं सकते हैं। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी से होती है? तो पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी कैल्शियम की कमी के कारण होती है। पश्चिमी और पूर्वी घाट किन पहाड़ियों पर मिलते हैं? तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट नीलगिरी की पहाड़ियों पर मिलते हैं। पश्चिमी घाट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री पर्वत श्रृंखला के नाम से भी जानते हैं। पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? तो स्पुतनिक वन पहला कृत्रिम उपग्रह था। पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? तो रेबीज या हाइड्रोफोबिया रोग पागल कुत्ते के काटने से होता है। पानी का घनत्व अधिकतम किस तापमान पर होता है? तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो पानी को एच टू ओ के नाम से भी जानते हैं रासायनिक दृष्टि से। पानी की बूंदों के गोल होने का कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव के कारण पानी की बूंदें गोल हो जाती हैं। पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो मराठा और अहमद शाह अहमद शाह अब्दाली के बीच में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में किसके बीच में हुई थी? तो पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुई थी। पायरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो पायरिया रोग शरीर के अंग दांत और मसूड़ों को प्रभावित करता है। पारसेक किसकी इकाई है? तो खगोलीय दूरी की इकाई है पारसेक। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को फांसी कब दी गई थी? तो 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी को फांसी दी गई थी। भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति कहां पर हुई थी? तो बोध गया में भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन बौद्ध धर्म में क्या कहलाता है? तो भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन धर्मचक्र प्रवर्तन कहलाता है। भगवान महावीर जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे? तो भगवान महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। भगवान महावीर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो कुंडा ग्राम वैशाली में भगवान महावीर जी का जन्म हुआ था। भरतनाट्यम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? तो भरतनाट्यम नृत्य शैली मुख्यतः तमिलनाडु राज्य से संबंधित मानी जाती है। भाखड़ा बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो भाखड़ा बांध सतलुज नदी पर बनाया गया है। भाप इंजन का आविष्कार किसने किया? तो जेम्स वॉट ने भाप इंजन का आविष्कार किया। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्राम्बे मुंबई में स्थित है। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी का नाम क्या है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में चलने वाली रेलगाड़ी समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस के नाम से जानी जाती है।
भारत का अनुसंधान केंद्र हिमाद्री कहाँ पर है? तो भारत का अनुसंधान केंद्र हिमाद्री आर्कटिक क्षेत्र में स्थित है। भारत का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? तो लगभग 3214 किलोमीटर भारत का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार है। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है। भारत का कौन सा राज्य रबर के उत्पादन में अग्रणी है? तो भारत का राज्य केरल रबर के उत्पादन में अग्रणी राज्य है। भारतीय पुरस्कार इनमें से कौन सा है जो फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला भारतीय पुरस्कार है। फुटबॉल का ब्लैक पर्ल काला हीरा संज्ञा किस खिलाड़ी को दी गई है? तो फुटबॉल का ब्लैक पर्ल काला हीरा संज्ञा पेले खिलाड़ी को दी गई है। फूलों की घाटी किस राज्य में है? तो उत्तराखंड राज्य में फूलों की घाटी स्थित है। फ्यूज तार किस पदार्थ का बना होता है? तो फ्यूज तार टिन और शीशे की मिश्र धातु का बना होता है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो 1789 में फ्रांस की क्रांति हुई थी। बंगाल विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया? 1905 ईस्वी में गवर्नर लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन किया गया। बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? तो 19 जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी। बंगाल, बिहार और उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त कब और किसने शुरू किया? तो बंगाल, बिहार, उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त 1793 में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू किया था। बांग्लादेश का राष्ट्रगान कौन सा है और इसे किसने लिखा है? तो अमार सोनार बांग्ला, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है, बांग्लादेश का राष्ट्रगान है। बांग्लादेश की मुद्रा का नाम क्या है? तो बांग्लादेश की मुद्रा का नाम टका है। बक्सर का युद्ध कब हुआ जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों का बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अधिकार हो गया? तो 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ था, जिसके परिणाम स्वरूप बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो मदन मोहन मालवीय जी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया? तो टिम बर्नर्स ली ने वर्ल्ड वाइड वेब WWW का आविष्कार किया। बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो बांदीपुर अभ्यारण्य कर्नाटक राज्य में स्थित है। बाइनरी भाषा में कितने अक्षर होते हैं? तो बाइनरी भाषा में दो अक्षर होते हैं। पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो पीतल तांबा और जस्ते का मिश्रण है। पीलिया किस अंग का रोग है? तो पीलिया यकृत या लीवर का रोग है। पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने कोण पर झुकी होती है? तो 23.5 डिग्री के कोण पर पृथ्वी अपने धुरी पर जो है झुकी हुई है। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमती है। पृथ्वी और सूर्य के बीच दूरी कितनी है? तो लगभग 15 करोड़ किलोमीटर की दूरी है पृथ्वी और सूर्य के बीच में। पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह है। पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है? तो पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में चार मिनट का समय लगता है। पृथ्वी तल पर कितने प्रतिशत भागों पर महाद्वीपों का विस्तार भूभाग पाया जाता है? तो पृथ्वी तल के उनतीस दशमलव दो प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार अर्थात भूभाग पाया जाता है। पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं? तो हर साल 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाते हैं। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो 21 जून को पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। पृथ्वी पर दिन और रात कहां पर बराबर होते हैं? तो भूमध्य रेखा पर पृथ्वी पर दिन और रात दोनों बराबर होते हैं।
सूर्य पृथ्वी के, यानी कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया? तो कॉपरनिकस ने सबसे पहले बतलाया कि पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह शुक्र ग्रह है। पेंसिल की लेड किसकी बनी होती है? तो पेंसिल की लेड ग्रेफाइट की बनी होती है। पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? तो पेसमेकर का संबंध शरीर के अंग हृदय से है। पेलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो पेलाग्रा रोग विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। पोंगल किस राज्य का त्योहार है? तो पोंगल तमिलनाडु का त्योहार है। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जिप्सम से बनता है। और फूलों को पका, फलों को पकाने में कौन सी गैस उपयोग में लाई जाती है? तो एथिलीन गैस फलों को पकाने में प्रयोग में लाई जाती है।
वल्लभ भाई पटेल को सरदार का खिताब किसने दिया था? तो बरदोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार का खिताब दिया था। अगर आपने पढ़ाई की है तो आपने देखा होगा ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तेभागा आंदोलन का संगठन किसने किया था? तो बंगालों के, बंगाल के जो किसान हैं, किसान सभा, बंगाल किसान सभा ने तेभागा आंदोलन का संगठन किया था। ये वो क्वेश्चन है जो हिस्ट्री के नाम पर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो इनको तो जरूर याद कर लेना। नेक्स्ट देखते हैं क्या पूछा गया है। वेदों की ओर चलो या वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने ये नारा दिया था, वेदों की ओर लौटो। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण क्या था? तो बंगाल के राष्ट्रीय आंदोलन को विघटित करना बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण था। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कहां पर पारित हुआ था? तो बंबई में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ था। अहमदिया आंदोलन का श्री गणेश कहां हुआ था? तो अहमदिया आंदोलन का श्री गणेश पंजाब में हुआ था। तरुण स्त्री सभा की स्थापना कहां पर की गई थी? तो कलकत्ता में तरुण स्त्री सभा की स्थापना की गई थी। सवर्ण हिंदुओं की फांसीवाद कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण किसने किया था? तो सवर्ण हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र जो है मोहम्मद अली जिन्ना ने निरूपित किया था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिटिश शासनकाल द्वारा भारत में धन निष्कासन के बारे में सर्वप्रथम किसने लिखा है? तो दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहले धन निष्कासन के बारे में बताया है। किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने महात्मा गांधी को भारत का फकीर कहा था? तो विंस्टन चर्चिल ने महात्मा गांधी को भारत का फकीर कहा था। नेक्स्ट, ठीक उस समय जब जन उत्साह अपनी पराकाष्ठा पर था, पीछे हटने का आदेश देना राष्ट्रीय विपत्ति के राष्ट्रीय विपत्ति से कुछ कम नहीं था। असहयोग आंदोलन के संदर्भ में ये कथन किसका था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने असहयोग आंदोलन के बारे में ये लाइन कही थी कि ठीक उस समय जब जन उत्साह अपनी पराकाष्ठा पर था, उसी समय पीछे हटने का आदेश राष्ट्रीय विपत्ति से कुछ कम नहीं था। नेक्स्ट, भारत के लिए संविधान सभा बनाने की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो कैबिनेट मिशन योजना के तहत भारत के लिए संविधान सभा बनाने की घोषणा की गई थी। केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली में प्रथम भारतीय अध्यक्ष एवं भारत के संसदीय इतिहास में स्वस्थ परंपराएं डालने वाले व्यक्ति कौन थे? तो विट्ठल भाई पटेल इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष होने का सम्मान किसे प्राप्त हुआ? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूल बने। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। 1928 में प्रथम बार 1980 1928 में प्रथम बार क्रांति अमर रहे का नारा किस संगठन ने दिया था? तो पहली बार क्रांति अमर रहे का नारा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन ने दिया था। फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट किस भारतीय को कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कहा जाता है। किस तिथि को कांग्रेस ने राजनैतिक पीड़ितों का दिन मनाया? तो राजनैतिक पीड़ितों का दिन 18 अगस्त 1929 को कांग्रेस ने मनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदू तथा मुसलमान एक सुंदर वधु अर्थात भारत के दो आंखें हैं, यह किसका कथन है? तो सैयद अहमद खान ने हिंदू और मुसलमान को भारत के दो आंखों की दर्ज, आंखों की संज्ञा दी थी। किस वायसराय के शासनकाल में एनी बेसेंट एवं बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना की थी? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की थी। नेक्स्ट देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में किसने यह मत दिया था कि क्रांति अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था? तो जेम्स आउट्रम ने यह बात कही थी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंगापुर में पांचवी लाइट इन्फेंट्री के 700 लोगों ने गदर पार्टी से प्रेरित होकर किसके नेतृत्व में विद्रोह किया था? तो जमादार चिश्ती खान एवं सूबेदार डुंडे खान के नेतृत्व में विद्रोह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। मार्च 1925 में किस राष्ट्रवादी नेता को केंद्रीय धारा सभा का अध्यक्ष चुना गया? तो केंद्रीय धारा सभा का अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल को चुना गया था। प्रथम अखिल बंगाल छात्र सम्मेलन अगस्त 1928 में किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो प्रथम अखिल अखिल बंगाल छात्र सम्मेलन अगस्त 1928 में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं। सशस्त्र क्रांति के संगठन के उद्देश्य से हिंदुस्तान प्रजातंत्र संघ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो अक्टूबर 1924 में स्थापना की गई थी। 1913 में मेवाड़ कृषक प्रतिरोध का नेतृत्व किसने किया था? तो सीताराम दास ने 1913 में मेवाड़ कृषक प्रतिरोध का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। महात्मा गांधी द्वारा स्थापित हरिजन सेवक संघ ने संस्थापक अध्यक्ष तथा महासचिव कौन थे? तो संस्थापक अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला थे और महासचिव ठक्कर बाबा थे। ठीक है, तो याद रखिएगा हरिजन सेवक संघ के संस्थापक जो थे अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला, संस्थापक और अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला थे और महासचिव ठक्कर बाबा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडियन एसोसिएशन का कांग्रेस में विलय कब हुआ? तो 1886 में इंडियन एसोसिएशन का कांग्रेस में विलय हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष को प्रथम बार कांग्रेस का अध्यक्ष कब और कहां चुना गया? तो सुभाष जी को प्रथम बार कांग्रेस का अध्यक्ष 1938 में हरपुरा गुजरात में पहली बार चुना गया। 1820 से 1830 के दशक के अंत में युवा बंगाल आंदोलन का नेता और प्रणेता स्रोत कौन था? तो हेनरी विवियन डेरोजियो युवा बंगाल आंदोलन के नेता और प्रेरणा स्रोत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गदर पार्टी ने 21 फरवरी 1915 को भारत के किस प्रदेश में सशस्त्र विद्रोह की योजना बनाई थी? तो गदर पार्टी ने 21 फरवरी 1915 में भारत के पंजाब प्रदेश में सशस्त्र विद्रोह की योजना बनाई थी। किस प्रमुख अंग्रेज सांसद और राजनीतिज्ञ ने यह स्वीकार किया कि अठारह सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, ना कि एक सैनिक विद्रोह? तो डिजरायली ने ये माना कि अठारह सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, ना कि एक सैनिक विद्रोह था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अठारह सत्तावन के विद्रोह के किस मुख्य केंद्र पर अंग्रेजों ने सर्वप्रथम पुनर्अधिकार किया था? तो दिल्ली पर अंग्रेजों ने पुनर्अधिकार कर लिया था। अप्रैल अठारह सौ अंठावन में किस प्रमुख विद्रोही की तिरु गिरफ्तारी के बाद विद्रोह समाप्त हुआ माना जा सकता है? तो तात्या टोपे की गिरफ्तारी के बाद विद्रोह समाप्त हुआ माना जा सकता है। वहाबी आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो सैयद अहमद रायबरेली से वहाबी आंदोलन के संस्थापक थे। हिंदुस्तान मजदूर सभा की स्थापना किसने की? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने हिंदुस्तान मजदूर सभा की स्थापना की थी। किस संस्था को मदन मोहन मालवीय ने आगे चलकर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया? तो श्रीमती एनी बेसेंट द्वारा स्थापित केंद्रीय हिंदू स्कूल को बनारस विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया था। कम्युनल अवार्ड किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो रैमसे मैकडोनाल्ड द्वारा कम्युनल अवार्ड प्रस्तुत किया गया था। सन 1943 में आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सिंगापुर में सन 1943 में आजाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी। युवा बंगाल आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था? तो हिंदू कॉलेज कलकत्ता युवा बंगाल आंदोलन का मुख्य केंद्र था। एक देश के लिए स्वराज परम आवश्यक है, सुधार अथवा उत्तम राज्य इसके लिए विकल्प नहीं है, ये कथन किसका है? तो लाला लाजपत राय ने स्वतंत्रता के लिए ये वर्ड कहे थे। मुजफ्फरपुर से मुजफ्फरपुर में किंग्स फोर्ड की हत्या का प्रयास किसने किया था? तो खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर में किंग्स फोर्ड की हत्या का प्रयास किया था। किस वायसराय के शासनकाल में दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को कैसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो लॉर्ड लिटन के शासनकाल में ये उपाधि से सम्मानित किया गया था? कैसरे हिंद की उपाधि से। बुनियादी शिक्षा का विस्तृत ब्यौरा तैयार किया गया था तो जाकिर हुसैन समिति के द्वारा बुनियादी शिक्षा का विस्तृत दौरा तैयार किया गया था, ब्यौरा तैयार किया गया था। विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन नामक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो महादेव गोविंद रानाडे ने विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन नामक संगठन की स्थापना की थी। ब्रिटिश शासन के विरुद्ध किसानों और आदिवासियों का रामोसी विद्रोह किसके नेतृत्व में किया गया था? तो उमाजी नायक के नेतृत्व में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध किसानों का और आदिवासियों का रामोसी विद्रोह किया गया था। कांग्रेस के प्रारंभिक 20 से 21 वर्षों तक, यानी कि अठारह से 1906 के बीच तक किसने तीन बार कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया? तो दादा भाई नौरोजी ने तीन बार अध्यक्ष के रूप में काम किया था। लोकहितवादी के रूप में कौन प्रसिद्ध थे? तो गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी के नाम से जाना जाता था। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ज्योतिबा फुले के द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी। महात्मा गांधी ने किस वर्ष तथा कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो बेलगाम अधिवेशन 1924 में महात्मा गांधी ने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। 1939 के त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस किससे पराजित करके कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो पट्टाभी सीतारमैया, डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया को पराजित करके सुभाष चंद्र बोस जो हैं कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे 1939 में। मदन लाल ढींगरा ने 1999 मतलब 1909 में लंदन में कर्जन वाइली की हत्या किसके विरोध में की थी? तो भारतीय युवाओं को काले पानी तथा फांसी की क्रूर सजाएं देने के विरोध में उन्होंने यह हत्या कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिनव भारत नामक गुप्त क्रांतिकारी समिति का गठन किसने किया था? तो बीडी सावरकर ने अभिनव भारत नामक गुप्त क्रांतिकारी संगठन की स्थापना या गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1888 में इलाहाबाद के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाला प्रथम अंग्रेज व्यक्ति कौन था? तो 1888 में, 1888 में इलाहाबाद के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाला प्रथम अंग्रेज व्यक्ति जॉर्ज यूले था। नेक्स्ट, भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र हैं, ये कथन किसका था? तो मोहम्मद अली जिन्ना का यह कथन था कि भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र है। कम्युनल ट्रायंगल नामक पुस्तक की रचना अच्युत पटवर्धन के साथ किसने की थी? तो डॉक्टर अशोक मेहता ने अच्युत पटवर्धन के साथ में मिलकर कम्युनल ट्रायंगल की नामक पुस्तक की रचना की थी। केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में किसके साथ भगत सिंह ने बम गिराया था? तो बटुकेश्वर दत्त के साथ में मिलकर बम गिराया था। प्रसिद्ध क्रांतिकारी जो ब्रिटिश साम्राज्यवाद को जर्मन साम्राज्य साम्राज्यवाद से बेहतर समझता था, तो वो कौन थे? तो प्रसिद्ध क्रांतिकारी जो ब्रिटिश साम्राज्यवाद को जर्मन साम्राज्यवाद से बेहतर समझता था, लाला हरदयाल। नेक्स्ट, रेशमी पत्र षड्यंत्र का प्रमुख केंद्र कौन था? तो अफगानिस्तान रेशमी पत्र षड्यंत्र का प्रमुख केंद्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस नगर में है? तो रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में स्थित है। नंद कुमार के मुकदमों का संबंध किससे है? तो वॉरेन हेस्टिंग्स से, वॉरेन हेस्टिंग्स नंद कुमार के मुकदमे का संबंध है। दक्षिण भारत में ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो श्री धरलू नायडू ने दक्षिण भारत में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट, भारत में प्रथम छापा खाना किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो पुर्तगालियों के द्वारा भारत में प्रथम छापा खाना स्थापित किया गया था। भारतीयों द्वारा साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया गया था? तो आयोग में कोई भारतीय सदस्य नहीं था, इसीलिए साइमन कमीशन का विरोध भारतीयों के द्वारा किया गया था। कर्नल वाइली की हत्या के आरोप में किसको मृत्यु दंड दिया गया था? तो मदन लाल ढींगरा को कर्नल वाइली की हत्या के आरोप में मृत्युदंड दिया गया था। यंग बंगाल आंदोलन का प्रणेता कौन था? तो Henry Vivian Derozio young Bengal आंदोलन के प्रणेता थे। 1929 में केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने वाले भगत सिंह के साथी कौन थे? तो बटु-, बटुकेश्वर दत्त जी थे। जिन्ना द्वारा सीधी कार्यवाही डायरेक्ट एक्शन किया जाना कब निश्चित किया गया था? तो 16 अगस्त 1946 को जिन्ना द्वारा सीधी कार्यवाही करना निश्चित किया गया था। वंदे मातरम पत्र के संपादक कौन थे? तो वंदे मातरम पत्र के संपादक अरविंद घोष थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सी समिति नियुक्त की गई थी? तो हंटर समिति जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए नियुक्त की गई थी जांच के लिए। महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा कब आरंभ की थी? तो 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी जी ने दांडी यात्रा आरंभ की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1857 के विद्रोह को सैनिक विद्रोह के स्थान पर एक राष्ट्रीय विद्रोह के रूप में चित्रित करने वाला अंग्रेज सांसद व राजनीतिज्ञ कौन था? तो डिजरैली के द्वारा ये चित्रित किया गया था अठारह सत्तावन के विद्रोह को सैनिक विद्रोह के स्थान पर राष्ट्रीय विद्रोह। नेक्स्ट, यंग बंगाल के संस्थापक हेनरी विवियन डेरोजियो थे। हिंदू स्वराज पुस्तक किसने लिखी थी? महात्मा गांधी जी ने लिखी थी। कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। कूका आंदोलन कहाँ हुआ था? तो कूका आंदोलन पंजाब में हुआ था। क्रांतिकारी युगांतर दल के नेता कौन थे? तो जतीन्द्र नाथ मुखर्जी क्रांतिकारी युगांतर दल के नेता थे। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था? तो फैजाबाद में अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था। राष्ट्रीयता एक धर्म है जो ईश्वर से प्राप्त होता है, यह किसका कथन है? तो अरविंद घोष के द्वारा ये बात कही गई थी कि राष्ट्रीयता एक धर्म है जो ईश्वर से प्राप्त होती है। प्रथम स्वाधीनता संग्राम अठारह सत्तावन के पूर्व किस वर्ष अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे आर्थिक शोषण के विरुद्ध बिहार की संथाल जाति ने विद्रोह किया था? तो 1855, 1856 में ये विद्रोह बिहार की संथाल जाति ने अंग्रेजों के विरुद्ध किया था। ब्रिटिश नीतियों के विरुद्ध सर्वप्रथम विद्रोह करने वाला जनजाति समूह ट्राइबल ग्रुप कौन सा था? तो खस्सी ग्रुप ब्रिटिश नीतियों के विरुद्ध सर्वप्रथम विद्रोह करने वाला पहला जनजातीय समूह था, ट्राइबल ग्रुप था।
भारतीय ट्रेड यूनियन एक्ट कब पारित हुआ था? तो 1926 में भारतीय ट्रेड यूनियन एक्ट पारित हुआ था। Indian National Trade Union Congress की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में इंडियन नेशनल ट्रेड यूनियन की स्थापना हुई थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद पंजाब में फैली अशांति की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा नियुक्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित मोतीलाल नेहरू कांग्रेस द्वारा नियुक्त आयोग के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट, किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? तो रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने अपना पहला आंदोलन, सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था। नेक्स्ट, राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है, यह कथन किसका है? तो अरविंद घोष के द्वारा ये बात कही गई थी कि राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है। 1906 में लंदन में अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? तो विनायक दामोदर सावरकर ने 1906 में लंदन में अभिनव भारत की स्थापना की थी। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड चैम्सफोर्ड असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत का वायसराय था। भारत छोड़ो का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया था? तो भारत छोड़ो का प्रस्ताव कांग्रेस ने 8 अगस्त 1942 को मुंबई में पारित किया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में यह किसका कथन है कि क्रांति मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना के लिए किया गया एक षड्यंत्र है? तो जेम्स आउट्रम के द्वारा यह बात कही गई थी। प्रार्थना समाज का गठन किसने किया था? तो आत्माराम पांडुरंग ने प्रार्थना समाज का गठन किया था। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? तो 1934 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सजा कब दी गई थी? तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी की सजा दी गई थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी का गठन कब किया गया? तो 9 से 10 सितंबर 1928 को हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किया गया। जातीय दुर्भावना के विरुद्ध आत्मसम्मान आंदोलन सर्वप्रथम कहां प्रारंभ हुआ? तो त्रावणकोर में सबसे पहले जातीय दुर्भावना के विरुद्ध आत्मसम्मान आंदोलन प्रारंभ हुआ त्रावणकोर में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय का क्या किया गया? तो उन्हें रंगून निर्वासित कर दिया गया था। ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सा कमीशन नियुक्त किया था? तो हंटर कमीशन नियुक्त किया था। यंग बंगाल आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? तो हेनरी विवियन डेरोजियो ने किया था। महान स्वतंत्रता सेनानी रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है? तो ग्वालियर में महान स्वतंत्रता सेनानी रानी लक्ष्मीबाई की समाधि है। ब्रिटिश सेना में सेवारत भारतीय सैनिकों का पहला सैनिक विद्रोह कहाँ पर हुआ था? तो ब्रिटिश सेना में सेवारत भारतीय सैनिकों का पहला सैनिक विद्रोह वेल्लोर में 1806 में हुआ था।
लॉर्ड डलहौजी का वह कौन सा एकमात्र प्रशासनिक कदम था जिसका अठारह सत्तावन के विद्रोह के विस्फोट में सर्वाधिक योगदान रहा? तो व्यपगत का सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का अंधाधुंध क्रियान्वयन, जो कि अठारह सत्तावन के विस्फोट में सर्वाधिक योगदान रहा लॉर्ड डलहौजी के द्वारा।
इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश सदस्य हैं? तो इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं। ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। ईरानी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो ईरानी ट्रॉफी क्रिकेट खेल से संबंधित है। ईसीजी का प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो है ये हृदय के लिए किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा हृदय की जांच के लिए। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन और भत्ते कैसे दिए जाते हैं? तो भारत की समेकित निधि से उच्च न्यायालय के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो मालीगांव इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की किस कढ़ाई शैली विश्व प्रसिद्ध है? तो उत्तर प्रदेश की चिकनकारी कढ़ाई शैली विश्व प्रसिद्ध है। उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पर है? तो इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला लखनऊ में स्थित है। कांग्रेस के 1929 के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो हिमाद्री भारत के उत्तरी ध्रुव में अनुसंधान केंद्र का नाम है। उबेर कप किस खेल में दिया जाता है? तो महिला बैडमिंटन में उबेर कप दिया जाता है। उरी जल विद्युत परियोजना किस राज्य से है? तो उरी जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर से संबंधित है। ऊष्मागतिकी के अनुसार कार्बन का सबसे स्थायी स्वरूप क्या है? तो ऊष्मागतिकी के अनुसार कार्बन का सबसे स्थायी स्वरूप ग्रेफाइट है। ऊष्मा का एक आदर्श कुचालक के लिए तापीय चालकता का मूल्य कितना होता है? तो तापीय चालकता का मूल्य आदर्श कुचालक के लिए शून्य होता है। ऊष्मा संचरण करने का सबसे बड़ा और तेज रूप कौन सा है? तो विकिरण ऊष्मा संचरण का सबसे तेज और बड़ा रूप है। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो ऋग्वेद का नौवां मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है। ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मणों के प्रमुख देवता कौन थे? तो सोम को ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मणों के प्रमुख देवता के रूप में जाना जाता है। ऋणात्मक सदिशों के मध्य कोण कितने डिग्री का होता है? तो ऋणात्मक सदिशों के मध्य कोण 90 डिग्री का होता है। ऋतुएं होने का कारण क्या है? तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण ऋतुएं होने का प्रमुख कारण है। एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑटोमेटेड टेलर मशीन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। एक अश्वशक्ति में कितने वॉट के बराबर होते हैं? तो एक अश्वशक्ति 746 वॉट के बराबर होती है।
एकल परमाणविक गैस अणु की स्वतंत्रता की कोटि कितनी होती है? तो छः होती है। एक किलो वाट घंटा किसके बराबर होता है? तो तीन दशमलव छः गुणित दस के ऊपर पाँच ही घात जूल के बराबर एक किलो वाट घंटा होता है। एक किलो बाइट में कितनी बाइट होती हैं? तो एक किलो बाइट में दस सौ चौबीस से एक हज़ार चौबीस बाइट होती हैं। एक केंद्रीय बल का उदाहरण इनमें से क्या है? तो गुरुत्वाकर्षण एक केंद्रीय बल का उदाहरण है। एक घंटे में पृथ्वी कितने देशांतर घूम जाती है? तो पंद्रह डिग्री देशांतर एक घंटे में पृथ्वी घूम जाती है। एक तीव्र धारा अवरोधक के कॉर्नर पर प्रकाश के मुड़ने के कारण क्या होता है? तो विवर्तन कहलाता है। इस घटना को विवर्तन कहते हैं। एक भाषा दूसरी भाषा से क्या लेती है? तो शब्दावली लेती है एक भाषा दूसरी भाषा से। एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर की ओर लेता है तो तराजू की रीडिंग कैसी होगी? तो तराजू की रीडिंग घटेगी। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाला प्रथम भारतीय क्रिकेटर कौन है? तो सचिन तेंदुलकर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। एक्स किरणें कैसी किरणें होती हैं? तो एक्स किरणें विद्युत चुंबकीय किरणें होती हैं। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो रॉन्टजन ने एक्सरे का आविष्कार किया था। एनीमिया किस विटामिन से ठीक हो जाता है? तो एनीमिया जो है विटामिन बी ट्वेल्व से ठीक हो जाता है। एयर इंडिया में विमान चालक बनने वाली प्रथम महिला कौन है? तो हरप्रीत अहलूवालिया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। एयरप्लेन का आविष्कार किसने किया था? तो राइट ब्रदर्स, विल्बर राइट और विले राइट ने एयरप्लेन का आविष्कार किया था। एलपीजी गैस में क्या होता है? तो ब्यूटेन होती है एलपीजी गैस में। एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो चमकता हुआ सूरज एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो मनीला में एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय है। एसटीडी का फुल फॉर्म क्या है? तो सब्सक्राइबर ट्रंक डायलिंग एसटीडी का फुल फॉर्म है। एस्कीमो के घर किसके बने होते हैं? तो बर्फ के बने होते हैं एस्कीमो के घर। ऐसा कौन सा देश है जहां के डाक टिकट पर उस देश का नाम नहीं होता? तो ग्रेट ब्रिटेन ऐसा देश है जहां के डाक टिकट पर उस देश का नाम नहीं होता। ऐसा कौन सा देश है जो आज की तक किसी का गुलाम नहीं हुआ? तो नेपाल इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऐसा कौन सा पेड़ है जिसमें ल-, लकड़ी नहीं होती है? तो केले का पेड़ ऐसा पेड़ है जिसमें लकड़ी नहीं होती है। ऑक्टोपस का रंग कैसा होता है रक्त का? तो ऑक्टोपस के रक्त का रंग नीला होता है। ओजोन किसमें उपस्थित होती है? तो स्ट्रेटोस्फीयर में उपस्थित होती है। ओजोन दिवस कब मनाते हैं? तो 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। ओलंपिक खेलों को कितने वर्षों के बाद आयोजित होता है? तो ओलंपिक खेल 4 वर्षों के बाद आयोजित होते हैं। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? तो अभिनव बिंद्रा एकमात्र भारतीय हैं एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले ओलंपिक में।
स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसने कहा था? लोकमान्य तिलक ने कहा था। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन का स्थापना कब और कहां पर हुई थी? तो 1928 में दिल्ली में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी। 10 मई अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह कहां से आरंभ हुआ था? तो मेरठ से आरंभ हुआ था 10 मई अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह। टेन डाउनिंग स्ट्रीट कहां पर है? तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का निवास स्थान है, निवास स्थान है टेन डाउनिंग स्ट्रीट। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में हुआ जलियांवाला बाग हत्याकांड किसकी गिरफ्तारी में, किसकी गिरफ्तारी के विरोध में हुआ था? तो सत्यपाल मलिक और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में हुआ था। 13 अप्रैल 1919 को हुआ जलियांवाला बाग हत्याकांड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न। 15 अगस्त 1947 को भारत ने अपनी आज़ादी का पहला जश्न कहाँ मनाया था? तो कलकत्ता में मनाया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग सिपाहियों के द्वारा कराना। 1916 में मद्रास में होम रूल मूवमेंट के प्रवर्तक कौन थे? तो एनी बेसेंट इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। 1817 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य में प्रारंभ हुआ था? तो बिहार राज्य में प्रारंभ हुआ था। 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? तो सचिंद्र सान्याल ने की थी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो लुसान स्विट्जरलैंड में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है। 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। 1947 के भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो राजेंद्र प्रसाद ने की थी। वन के और टू के का अर्थ क्या होता है? तो 1000 और 2000, वन के और टू के का अर्थ होता है। 2.0 मोलल जलीय विलयन में एक विलेय का मोल घटक कितना होता है? तो point three four seven, point zero three four seven होता है। ए एल यू का पूरा नाम क्या है? तो अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट ALU का पूरा नाम है। डीएनए का तात्पर्य क्या है? तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड डीएनए का पूरा नाम है। जीएनपी और एनएनपी के मध्य का अंतर बराबर कब होता है? तो पूंजी ह्रास के समय। जीएनपी तथा एनएनपी के मध्य का अंतर बराबर है पूंजी ह्रास के। Na2O में सोडियम का कोऑर्डिनेशन संख्या कितनी होती है? तो Na2O में सोडियम की कोऑर्डिनेशन संख्या 4 होती है। ओबीसी का फुल फॉर्म क्या है? तो अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी का फुल फॉर्म है। यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? तो 1945 में यूएनओ की स्थापना हुई थी। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। एक्स किरणों की खोज किसने की थी? रॉन्टजन ने की थी। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला आदमी कौन था? तो यूरी गागरिन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अंजू बाबी जॉर्ज किससे संबंधित हैं? तो एथलेटिक्स से संबंधित है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर पल्याण शिखर सैडल पीक कहाँ स्थित है? उत्तरी अंडमान में स्थित है सैडल पीक। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर है? तो द हेग में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है। अंतरिक्ष में 20 नवंबर 2018 को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र के कितने साल पूरे हुए? तो 20 साल पूरे हो गए।
अंगूरों की पैदावार के लिए कौन सा शहर भारत का जाना जाता है? तो नासिक जाना जाता है। अंतरिक्ष यात्री को बाहर आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? तो काले रंग का दिखाई पड़ता है। अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स एमेच्योर फेडरेशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1912 में की गई थी। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? तो यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है, इसीलिए महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में 8 मार्च को मनाया जाता है। अंतिम मुगल शासक कौन था? तो बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल शासक था। अगस्त 1942 में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो बंबई से प्रारंभ किया था। अचेतन मन का अध्ययन किसके अंतर्गत करते हैं? तो मनोविश्लेषण विधियों के द्वारा अचेतन मन का अध्ययन करते हैं। अजमेर किस सूफी संत से संबंधित है? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जी से संबंधित है। अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को मनाते हैं। अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो लॉर्ड मेयो ने की थी। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने की जिम्मेदारी संयुक्त राष्ट्र संघ के किस संघ की होती है? तो सुरक्षा परिषद की होती है। अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग का गठन किस वर्ष किया गया? तो 1972 में किया गया। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो यूरी गागरिन रूस से अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति थे। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो लोसाने में स्विट्जरलैंड में मुख्यालय स्थित है। अठारह सत्तावन के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो मंगल पांडे जी ने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 8 मार्च को मनाते हैं। अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो जेम्स प्रिंसेप था। किसने अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? तो अकबर के दरबार में थे। अफीम को पौधे के किस भाग से प्राप्त करते हैं? तो फूल से प्राप्त करते हैं। अफ्रीका के किस अश्वेत राष्ट्र को सर्वप्रथम स्वाधीनता मिली? तो घाना राष्ट्र को सर्वप्रथम स्वाधीनता मिली। अभिजात धातु कौन सी है? तो सोना एक अभिजात धातु की कैटेगरी में आता है। अभी तक भारत के किस एकमात्र क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट मैच में तेरह शतक लगाया है? तो वीरेंद्र सहवाग इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अमरावती के बौद्ध स्तूप कहाँ है? ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं और इस प्रकार के वीडियो प्रतिदिन प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे रोज के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा, वीडियो आपके दोस्त भी ज़रूर देखना पसंद करेंगे, फ्री वीडियो है। तो चलिए अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।